अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूं जहाँ आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ Afghani Chicken Fry की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। इसके साथ खाई जाने वाली क्रीमी हरी चटनी की भी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखते रहिए। अगर इस तरह से Chicken Fry बनाएंगे बहुत ही लाजवाब बनकर तैयार होगा। ऊपर से जितना ही क्रिस्पी रहता है, अंदर से उतना ही सॉफ्ट और जूसी बनकर तैयार होता है। तो इस रेसिपी को ट्राई करना मत भूलिएगा, आपके लिए बहुत ही बेहतर स्टार्टर की रेसिपी बनकर तैयार होगा अगर आप मेरी रेसिपी को फॉलो करके बनाएंगी। तो चलिए इस मज़ेदार की Afghani Chicken Fry की रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। Chicken Fry बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर 700 ग्राम चिकन को अच्छी तरह से पानी से साफ़ करके एक छलनी पर रखा हुआ था, जिससे इसका एक्स्ट्रा पानी जितना था वो निकल चुका है। और लेग पीसेस पर और बड़े-बड़े पीसेस पर आपको इस तरह से कट लगा लेना है। अब हमें इस चिकन पर सारा मसाला लगाना है, तो उसके लिए एक बोल पर मैं डाल देती हूँ 50 ग्राम दही। दही बिल्कुल गाढ़ा दही आपको लेना है। इसी के साथ 50 ग्राम हमें लेना है Fresh cream. अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। सबसे पहले हम तीनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, दही, क्रीम और अदरक लहसुन का पेस्ट। उसके बाद मैं यहाँ पर एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर डाल देती हूँ, एक छोटी चम्मच Garam masala powder, एक छोटी चम्मच Chaat masala powder, एक छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर। इसी के साथ हमें यहाँ पर दो छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर भी डाल देना है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ आधी चम्मच नमक। अब हमें यहाँ पर दो चम्मच नींबू का जूस ऐड कर लेना है, नींबू का रस। अब मैं यहाँ पर दो चम्मच Refined oil डाल देती हूँ। इसी के साथ मैं यहाँ पर थोड़ा सा Red food colour का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो डालें या फिर इसे स्किप कर सकते हैं। तीन से चार चम्मच हमें कॉर्नफ्लोर पाउडर का इस्तेमाल करना है। अब हमें सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और कुछ भी नहीं ऐड करना है, बस हम सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से आपका पेस्ट बनकर तैयार हो जाएगा। अब मैं यहाँ पर चिकन को ऐड कर लेती हूँ, 700 ग्राम चिकन। अब हमें सभी चिकन को अच्छी तरह से मसाले में मिला लेना है, इस तरह से, बिल्कुल इस तरह से आपको सूखा सा पेस्ट बनाकर तैयार करना है। अब मैं यहाँ पर चारकोल का फ्लेवर दे देती हूँ, यानी कोयले को मैंने तेज़ आंच पर गर्म कर लिया है, इसके ऊपर रख लेती हूँ। इसी के साथ इसके ऊपर थोड़ा सा घी डाल दूँगी। जैसे ही धुआं आएगा हम इस बर्तन को लिड से कवर कर लेंगे और इसी तरह से हमें एक घंटे के लिए इसे छोड़ देना है, ताकि कोयले का जो फ्लेवर है वो अच्छी तरह से चिकन और मसाले में आ जाए और साथ ही चिकन में हमने जो मसाले मिलाकर रखे हुए हैं वो अच्छी तरह से नमक मिर्च ऑब्जर्व कर ले। और इसे हम इसी तरह से एक घंटे के लिए साइड पर रख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक घंटा हो चुका है। अब मैं इस कोयले को बाहर निकाल देती हूँ। कोयले का जो धुआं था वो अच्छी तरह से चिकन और मसाले में आ चुका है, ऑब्जर्व कर लिया है और चिकन भी अच्छी तरह से मैरिनेट हो चुका है। आप चाहें तो इसे और दो से तीन घंटे के लिए फ्रीज़ में भी रख सकते हैं। तो चलिए हम इसे फ्राई कर लेते हैं। तेल को मैंने अच्छी तरह से गर्म कर लिया है पैन पर। अब मैं यहाँ पर एक एक करते हुए चिकन को ऐड कर लेती हूँ। इसी तरह से हम हाई फ्लेम पर इसे छोड़ देंगे दो मिनट के लिए। उसके बाद हम इसे पलट लेंगे, क्योंकि अगर हम फ़ौरन ही पलटेंगे तो इसके ऊपर का जो कोटिंग है वो निकल जाएगा। तो दो मिनट के लिए उसी तरह से छोड़ दें हाई फ्लेम पर। उसके बाद आपको क्या करना है, फ्लेम मीडियम लो कर लेना है। मीडियम लो फ्लेम पर हम तब तक इसे फ्राई करेंगे जब तक हमारा चिकन अच्छी तरह से पक ना जाए, यानी हमें इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए मीडियम लो फ्लेम पर फ्राई कर लेना है।
तो लीजिए फ्रेंड्स, माशाल्लाह से हमारा Afghani Crispy Chicken बिल्कुल बनकर तैयार है। इसे बनाना कितना आसान है आप देख ही चुके हैं। आप इसे हरी चटनी के साथ खा सकते हैं, इसके ऊपर थोड़ा सा Chaat masala powder डालकर आप खा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं क्रीमी हरी चटनी बनाने की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। चटनी का जार ले लें, हरा धनिया डाल दें, थोड़ा सा आपको डाल देना है गार्लिक यानी लहसुन की कली और साथ ही हरी मिर्च, थोड़ा सा हम दही डाल देंगे दो चम्मच के करीब। इसी के साथ हमें यहाँ पर Fresh cream का भी इस्तेमाल करना है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ साबुत जीरा। इसी के साथ हमें यहाँ पर Chaat masala powder डाल देना है और काला नमक। बिना पानी डाले हमें इसे पीस लेना है। बहुत ही मज़ेदार का चटपटेदार आपका चटनी बनकर तैयार होगा। इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे आप किसी भी स्टार्टर के साथ, नॉन वेज हो या फिर वेज हो, आप इसे लगाकर खा सकते हैं। बहुत ही लाजवाब चटनी बनकर तैयार होता है। तो आप देख सकते हैं कितना मज़ेदार, कितना क्रीमी टेक्सचर वाला चटनी बनकर तैयार हुआ है। आप इसे फ्रीज़ में स्टोर करके भी रख सकते हैं, बीस से पच्चीस दिन के लिए ख़राब नहीं होगा। बहुत ही लाजवाब चटनी बनकर तैयार होता है। और यहाँ पर देखिए हमारा Crispy Chicken कितना लाजवाब, देखने में जितना टेम्पटिंग है खाने में उतना ही मज़ेदार का है। इसे आप हरी चटनी के साथ ज़रूर खाइए। यहाँ पर मैं आप लोगों को तोड़ के भी दिखाऊंगी Crispy Chicken किस तरह से लाजवाब बनकर तैयार हुआ है। जितना ही ऊपर से क्रिस्पी रहता है, अंदर से उतना ही जूसी और सॉफ्ट बनकर तैयार होता है। अफगानी Fried Chicken ज़रूर ट्राई कीजिए। सच मानिए फ्रेंड्स, आप लोगों को बहुत ही पसंद आने वाला है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Afghani Crispy Chicken की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइएगा। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।